आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ आते हैं तीनिया जो की क्या है यह सारे हमारे पैथोजेनिक प्रोटोजोंस है जो की एंडो पैरासाइट के रूप में बॉडी में पाये जाते हैं एंडो पैरासाइट और होस्ट न्यूट्रियन को यह लोग कैप्चर करते हैं अब तो चलिए आउक्शन्स देख लेते हैं तो पहला है सर्कुलेटरी सिस्टम तो फ्लाट वाम में जो है सर्कुलेटरी सिस्टम एपसेंट रहता है रेस्पिरेटरी सिस्टम भी एपसेंट रहता है और स्केलीटरी सिस्टम भी एपसेंट रहता है क्योंकि ये लोग जो respire करते हैं या फिर जो diffusion करते हैं oxygen का वो via लोग skin करते हैं diffusion जो है ये via skin through होता है और इसी वज़े से इनके लिए कोई respiratory organ या फिर कोई lung जो है वो present नहीं रहता है और इसी वज़े से जो circulatory system है या फिर hurt है वो भी present नहीं रहता है क्योंकि इन में जो transfusion होता है या फिर जो food absorption होता है वो via skin होता है नेक्स है हमारा skeletal system तो skeletal system इन में present नहीं होता है क्योंकि इनके outer surface में जो पाया जाता है वो होता है जो as a locomotory organ यानि movement में help करता है movement में help करता है और ये जो organisms होते हैं ये क्या होते हैं ये triploblastik होते हैं triploblastik का मतलब इनके अंदर तीन लेयर पाया जाता है जो की ectoderm होता है mesoderm होता है बीच में और last में endoderm और ये तीन लेयर जो है वो अंदर पाये जाते हैं और जहां पर mesoderm endoderm ये combine करके एक single common layer बनाता है तो ये organism इसी वज़े से इनके बाहर का कोई अलग skeleton जो है वो नहीं पाया जाता है जो की hard हो और इसलिए ये सारे flatworms जो हैं बहुत जादा soft होते हैं तो हमारा correct option होगा all of the above तो fourth option को हम लोग टिक कर लेंगे Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा students का भर हो सा आज जी डाउनलोड करें डाउटने टाप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8444 सुपर